मौसम है आसिकाना एं दिल कही से उन्न को ऐसे में ठोड़े लाना मौसम है आसिकाना फ्रेंस मैं आपकी दोश्द सुदा सिंग विकलान साती ट्रेस्ट के दिव्यांगाम चैनल से आज सबका स्वागत करती हूं और आशा करती हूं कि आप लोग सोस्त होंगे फ्रेंस आज वागई मौसम बहुत अच्छा है और बारिस हो रही है और इस अज़े से मैं अपने लौन में सूट नहीं कर पा रही हूं और आप लोगों को मैं कहानी सुना रही हूं तुम कब आओगे फ्रेंस आपने मेरी कहानी तुम कब आओगे कि भाग एक और भागदो को बहुत पसंद किया इसके लिए मैं तहे दिल्चे सुक्र गुजार हूं आप लोगों का आप लोग अपना प्यार और आशिरवाद मेरी कहानीों पर यूँ भी बनाए रखिएगा और मैं अपनी कहानी के मादिन से आप सबको फिर लेकर चलती हूं निसा की जिंदगी में कि उसकी लाइफ में कितनी दिकतों का सामना उसे करना पड़ा समाज हमारा समाज जो एक सहीद होने पर जिसके अंदर इतना रोस होता है जितना दर्द होता है हमारा वही समाच कुछ दिन बाद हमारे उन सहीदों के घरवालों को भूल जाता है और कभी-कभी तो ताने भी देता है तो मैं यही सारी बातों से आपको अवगत कराती हूँ और इसी माध्यम से मैं अपनी कहानी के माध्यम से आप सबको मैं लेकर चलती हूँ निशा की लाइफ में आप लोगों ने सुना कि प्रेम के जाने के बाद निशा अपना मंगसूत्र और सिंधूर नहीं निकालती है जिसकी वज़े से उसकी मम्मी भी कहती है कि वेटा आप कोई फायदा नहीं आपना प्रेम तो जा चुका है फिर तुम यह सब क्यों गले से लगा के रखना चाहत हो तो इस पर निशा कहती है मा मुझे ऐसा लगता है कि जैसे प्रेम मेरे साथ है और मैं इसे हमेसा अपने पास रखना चाहती हूं तो वो भी कहती है कि मुझे समाज के लोगों की परवा नहीं मेरी बहु जैसा करना चाहती है वो ऐसा कर सकती है निशा जो है अपने पूरी जिम्मेदारी बहुत अच्छे से निभाती है, टीस्टिंग का जॉब भी करती है, और प्रेम के दिये हुए हर जिम्मेदारी को बहुत अच्छे से निभा रही होती है, टाइम युदी बेत रहा था, समाज में लोग निशा के सिंधूर और मंगा सुत्रना उतारने पर उसे ताने भी दे रहे थे, कि कैसी बहु लेकर आए हैं, और वो जैसे ही इतनी बदनसीब लड़की है ये, और इतनी अफसगुनी लड़की है, कि जैसे ही ये पैदा हुई, उसने तुरंत अपने माता पिता को इसकी वज़े से खतम हो गया, उसके मम्मी पापा, और अब ये ज अब ये ज़े सुनकर निसा का दिल बहुत दर से कराब उठता कि लोग कैसे हैं, जो कल उसके पती के जाने पर, जिनके अंदर इतना रोज था, जो उसे सावासी दे रहे थे, उसे एक विरांगना बोल रहे थे, उसे एक सहित की पतनी का दर्जा दे रहे थे, आज वही उसे ये ताने दे रहे हैं, वो दुखी हो जाती थी लोगों की बाते सुनकर, फिर खुद को समझाती थी कि लोगों का तो काम ही कहना है, और वो अपनी जिम्मेदारियों को बाखुबी निभाएगी, वो जो है, किसी की बातों का ध्यान नहीं कर रखेगी, पर निसा सारी जिम्मेदारियों को निभाते हुए, वो बहुत दुखी रहती थी, उसके चेहरे पर उदासी हमेशा बनी रहती थी, जहां पर निसा हमेशा हंस्ती खेलती रहती थी, हमेशा सबसे घुल मिलकर खुसी दिल से रहती थी, वहीं पर निसा के चेहरे पर हमेशा उदासी च्छा प्रेम के पापा से उनके सामने सुझाओव रखते हैं क्योंना हम नेशा की शादी कर दें और हम लोग जब तक है कोई बात नहीं कि नहीं रहेंगे तो नेशा की लाइट के लिए और जैदा रेट कर नेशा की लाइफ हो जाएगी और उसे प्रॉब्लम होगी तो इस बात पर प्रेम के पापा को प्रेम की मम्मी का ये सुझाओ अच्छा लगता है तो वो लोग निशा से बाते करते हैं इस बारे में तो निशा रोने लगती है और कहती है कि मम्मी क्या मुझसे कोई गलती हो गई क्या मैंने अपनी जिम्मेदारी निफाने में कोई कसर छोड़ी है और आप लोग ऐसी बाते क्यों कर रहे हैं मैं आप लोगों की बेटी जैसी हूँ और क्या मैं आप लोगों के पास नहीं रह सकती हूँ मैं शादी नहीं कर सकती जब अगर मुझे मेरे प्रेम का साथ मिलना होता तो मिलता और अगर मेरे प्रेम का साथ नहीं मिला है तो मैं मुझे किसी और का साथ नहीं चाहिए मुझे आप लोगों का साथ चाहिए आप लोगों के साथ मैं अपनी लाइप काट लूँगी और अगर मेरी वज़े से कोई दिक्कत हो गई हो तो मम्मी प्लीज वता दीजिए मैं उसे सुधारने के पूरी को सिर्फ करूंगी लेकिन प्लीज मेरी शाधी की बात मत कीजिए प्रेम की मम्मी रोने लगती है निशा को गले लगा के कि जो है उनकी बहु कितनी अच्छी है कितनी समझदार है लेकिन समाज अभी तो उसे सिर्फ आने दे रहा है कल पता नहीं उसके लाइप के साथ क्या हो तो वो खुद को समझाती है और प्रेम के पापा से कहती है कि अभी हम यसी कोई बात नहीं करेंगे आगे अगर निशा से बात करेंगे तो अगर कुछ ऐसा कुछ होगा तो फिर देखेंगे आगे तो निशा से कहते हैं कि बेटा तुम मेरे लिए रीता जैसी हो और मैं कभी नहीं चाहूंगी कि तुम्हारी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आए कोई कश्टा आए निशा अपने साथ ससूर का प्यार पाकर धरन हो चाती है कि साथ ससूर उसके बारे में कितना सोचते हैं वो चाहती है मुस्कुराना पर मुस्कुरा नहीं पाती और निशा की ये दसा देखकर उसकी मम्मे एक दिन अपनी बड़ी बहन से बात करती है उनकी बड़ी बेहन का फोन आता है, उनकी तवियत थोड़ी खराब रहती है, तो कहती है दीदी हमारी बभू निशा बहुत परेशान रहती है, उसका ये दर्द मुझसे देखा नहीं जा रहा है, वो अपनी दादी के हाँ भी नहीं जाती है, कि इसका थोड़ा सा महौन चें हो जाएगा, वो यहाँ पे रहेगी, मैं उससे बाते करूंगी जो है, उसकी लाइफ के लिए, उसकी लाइफ में आगे क्या करना है, मैं उससे बाते करूंगी, उससे समझाओंगी, साइद मेरी बाते उससे समझ में आ जाएं, तो ये बाते हैं, ये सुझा और प्रेम की मम प्रेम को बहुत पसंद आता है और वो निशा से कहती है कि बेटा तुम्हारी पहल गाम वाली मौसी तुम्हें बुला रही है उनकी तबीयत नहीं सही है तुम कुछ दिन उनके यहां हो आओ तुम्हारी चुटी भी चल रही है तो इस पर निशा कहती है कि मम्मी जी मैं कैसे जाओ मैं मैं मौसी से सिर्फ एक बार मिली हूं और मैं ज्यादा उनकी बारे में कुछ जानती भी नहीं हूं और जो है मैं क्या उनके साथ अर्जस्ट कर पाऊंगी तो इस पर प्रेम की मम्मी कहती है कि बेटा में दीदी बहुत अच्छी है वो बहुत अच्छे से ख्याल तुम्हारा रखेंगी प्रेम हर गर्मी की छुटी में अपनी मासी के पास जाता था और वहां पर वो पूरा महीना रहता था और वहां से आने का नाम नहीं लेता था जल्दी तो तुम्हारी मासी बहुत प्यार करेंगी तुम्हें जो हदीदी वैसे भी बहुत ध्यान रख पर कदम रखती है उसे उन हवाओं में उन वादियों में एक अजीव सी अनुभूती होती है उसे लगता है कि जैसे कोई हवा उसकी कानों में कुछ कहके निकल गई हो वो आखे बंद करती है और उन हवाओं को महसूस करती है कि इसी भी इस प्रेम के पापा कहते हैं बेटा त यह कहते कहते उनकी आखे भराती हैं निशा कहती है पापा हम लोगो ने वादा किया है ना प्रेम से कि हम लोग नहीं रोएंगे तो फिर यह आंसू किस लिए तो इसके पापा अपने आशू पोस्ते हैं और मुस्कुषाकर सरहलाते हैं कि हाँ वेटा और निशा को लेकर प प्रेम की मासी निशा का इंतजार कर रही होती है। वो निशा को देखते ही रोने लगती है। और निशा भी उनकी गले रोने लगती है। पापा भी किसी तरह दोनों लोगों को चुप कर आते हैं। दूसरे दिन प्रेम के पापा वाफस आ जाते हैं, और निशा इसके साथ रहती है। बहुत ख्याल रखती है बीमारी में। मासी रहती है। मासी जी का एक लड़का रहता है.. जो विदेश में जाकर जॉब करता है, तो वहीं पर बस जाता है। यहां पर मासी जी अकेली रहती उनके साथ एक नोकरानी रहती है राधा कुछी दिनों में निशा और राधा की बहुत अच्छी friendship हो जाती है और राधा उनकी अहां सुवे आती थी सारा काम करके इसके बाद साम को अपने घर जाती थी वही पास में एक सोटा सा गाउं था पहाडों में बसा हुआ तो वही प भावी भावी करती रहती और निशा का भी मन लगा रहता है वो उसे हसाती उसे घुमाती जो है वादियों में एक दिन निशा इस्टोर रूम में कुछ कर रही थी कि उसके हाथ में एक कील जुप जाती है उसके हाथों से बहुत सारा खून निकल रहा होता मासी घबडा जा कि माजी मैं भावी को अपने गाउं ले जाओं वहां पर एक बैच जी हैं और वह बहुत अच्छी दवाएं देते हैं और इससे भावी को टिटनेस भी नहीं होगा वो इंजेक्शन लगा देंगे और दवाएं दे देंगे वो जड़ी बुटी की दवाएं भी दे देते हैं तो दवाएं देंगे तो उससे सही हो जाएगा और आप परेशान मत हुए भावी को कुछ नहीं होगा तो इस पर उसकी मासी जी कहती है कि हाँ ठीक है वेटा तुम लिए जाना अभी चली जाना और वहां दिखा के इससे दवाएं देके वापस ले आना निशा और राधा अपने गाउं की तरफ चल पड़ते हैं और निशा को पहाड़िया और जरने सब बहुत अच्छे लगते हैं वो सब को इंज्वाय करती हुए बड़े आराम से जा रही होती है और वो देखती है कि राधा का गाउं पहाड़ों के वीच में एक सुन्दर स कस्वा होता है जहां पर कुछ 10-15 घर बसे हुए होते हैं देखें उसका घर इतना सुन्दर लगता है वो वहाँ पर जाती है तो राधा निशा को जब बैद केहां लेके जाती तो बैद किसी की दवा के लिए बाहर गये हुए बाहर बगल में ही गर किसी के घर में गये तो जब राधा पहुशती है तो वो बैद के घर में किसी को आवाज देती है कि काकी क्या बैद चाचा है घर पे तो इस पर एक बूरी औरत निकल के आती है वो कहती है नहीं वेटा वो बगल रामू के हां गये हुए हैं उनके हां कोई आदमी जो मतलब बीमार है उसी देख वो बुड़ी राधी कहती है नहीं वेटा कोई बीमार बहुत है बीमार नहीं है एक एक आदमी हम लोगों को जो है नदी के पास मिला हुआ था उसका चेहरा अजीव सा फटा हुआ है वो पता नहीं कहीं से बहके आ गया था उसी की इलाज के लिए बैद जी गये हैं और जो बहुत दिनों से महीनों वर्से रामु के यहां पड़ा हुआ है तो जो है और बैद जी के दवा से थोड़ा सा वो सही हो रहा है तो उसी को देखने गए है निशा जो है बैठी रहती है तभी बैद जी आते हैं तो राधा कहती है काका भावी के हातों में चूट लगी पर बैद जी देखते हैं कहते हैं कुछ नहीं यह मैं एक लेप लगा दे रहा हूं इससे सही हो जाएगा तो राधा कहती है कि काका बहुत देर कर दिया अपनाने में तो बैद जी कहते हैं कि बैटा वो जो इंसान आदमी मिला हुआ था अब उसकी तब यह थोड़ी सी सही ह है उसी की इलाज के लिए गया था और पता नहीं वो कौन है कहां से आया है और कैसे नदी के नदी के पास मिला तो तुम जानती हो कि सब लोग उठा के उससे लाए हुए थे तो इस पर निशा के मन में उस सुक्ता जागती हुआ अगर जो है आप उसकी आप एक काम कीजिए ना उसकी कोई पिक्स लेके इसके बाद आप बगल के थाने में दे दीजिए कम से कम वो लोग पता लगा लेंगे कि कहां से आया है किसकी यहां का इंसान है कम से कम उनके घरवाले उसे डूड रहे होंगे तो घरवालों के पास तक उनका संदेशा चला जाएगा और वो लोग खुस हो जाएंगे इस पर बैज जी कहते हैं कि बेटा उसका चेहरा इतना फटा हुआ है कि उसकी घरवाले भी उससे नहीं पहचान पाएंगे मैं तो इतने दिन से उसका इलाज कर रहा हूँ और फिर जाके उसका चेहरा थोड़ा सा अब देखने लाइक हुआ लेकिन इलाज से घाव तो भर गए हैं लेकिन चेहरे पे, जगा जगा पे दाग लगा हुआ है, तो उसका चेहरा पहचानने में नहीं आ रहा है, जिसे उसकी कुई फपिक लेके थाने में मैं दूँ, तो, इसने निसा कहते है कि वाली उसका इंत依ार कर रहे होंगे, और कम से कम लोगों को कुछ पता चल जाएगा, कोई तो ऐसी निसानी होगी जिसकी वज़े से उसकी घर तक पहुचा दिया जाएगा उसके घर वाले उसे ले जाएंगे तो इस पर बैच जी कहते हैं बेटा अब यह तो मुझे नहीं पता है लेकिन हाँ कोई फादा नहीं है उसकी ना कोई फोटो अच्छी आएगी ना मैं उसे बचाने की पूरी कोसिस कर रहा हूँ निशा का मन नहीं मानता वो चाहती कि एक बार वो उस आदमी को देख ले उसकी कोई फोटो खीच ले और उसे ले जाकर वो बगल के गाउं में दे थाने में दे दे तो निशा करती भावी चलिए माजी गुस्ता करेंगी और अभी काफी लेट हो गया है हम फिर आप आईएगा बैजी से मिल लीजिएगा बात कर लीजिएगा तो निशा करती राधा चलना एक बार देख लेते हैं उसको तो राधा करती नहीं भावी आज माजी बहुत गुस्ता करेंगी मेरे उपर और उन्होंने कहा था कि भावी को कर रही है उसके घरवाले भी इसके बीवी बच्चे भी आपने पती का इंतजार कर रहे होंगे उसकी ममी पापा хватा कर रहे होगे पता नहीं कौन है और वो मन में सोचती है कि कल वो मासी जी से पूछ के जाएगी और उसका कोई भी फोटो लेके खाने में जरूर देगी जिससे वो अपने घर तक पहुँच जाए उसका प्रेम तो उसे नहीं मिला लेकिन कम से कम वो इंसान तो अपने परिवार से मिल ही ले इस पर उसके जो है घर वाले वो सारा काम करती है सारा काम करने के बाद वो सोचती है कि मैं जो है आज मासी जी से इजाज़त ले लूँगी और चली जाओंगी जो है फिर चली जाओंगी मैं मासी जी से इजाज़त ले लूँगी और गाउं में चली जाओंगी देख लूँगी कि कैसे वो आदमी कौन है और उसकी कोई पिक्स ले लूँगी तो वो जल्दी जल्दी खानावगरा बनाती है और मासी जी से बात करती है कि मासी जी आज मुझे थोड़ा सा दर्द ह रात में और हो रहा है तो मैं दिखाने आज फिर चली जाओं तो मासीजी कहते ही हां बटा चली जाओ और देखना रात नहोंने पाए थोड़ा जल्दी वापस आ जाना वो कहती है जी मासी जी मैं जल्दी आने की कोशिस करूँगी और वो राधा सारा काम अपना निपकाती है जल्दी जल्दी और सारा काम करने के बाद वो जो है राधा से कहती है कि चलो आज तुम्हारे गाउं चलते हैं मुझे बैजी को फिर से दिखाना है तो राधा कहती है और मुझे उस इंसान से मिलना है तो इस पर राधा कहती है कि आपने मा जी से पूछा भावी तो कहती है कि आज रहने देते हैं ना बाद में आके मासी जी को मैं बता दूँगी तो वो साथ में राधा के जाती है और फिर वो रामो की घर जाने के लिए राधा से कहती है तो राधा उसे रामो की घर लेके जाती है वो जैसे ही रामो के घर में जाती है तो वहां से एक औरत निकलती है तो वो कहती है कि चाची आप के यहां जो बीमार पड़े हुए हैं भा तुम उनको अभी मत देखो, सही हो जाने दो, तो इस पर निशा जित करती है कि नहीं, चाची हमको एक बार देखने दो, मैं इस इंसान से मिलना चाहती हूँ एक बार, मुझे एक बार देखने दो, बस मैं देखके चली जाओंगी, मैं ज्यादा टाइम नहीं लूँगी, तो इस पर निशा की जित को वो औरत मान लेती है, जैसे ही निशा उस इंसान के पास जाती है, वो चद्दर हटाती है, चीक पड़ती है बहुत तेज से, क्योंकि वो वाकई उस इंसान का चेहरा इतना ज़्यादा खटा-फटा हुआ था, कि वो देखके उसे डर जाती है, तो राधा केती भावी, इसलिए मैंने आपको मना किया था, कि आप इसको मत देखो, क्योंकि सब लोग यही कहते हैं, कि यह बहुत ज़्यादा भयानक लगता है, तो निशा उसको देखकर जैसे ही वापस आ रही होती है, उसके हाथ से उस आदमी ने जो चद्दर ओड़ा हुआ है, वो ओम देकर कुछ थोड़ा चौक सीजाती है, और दिमाग पर जोड डालती है, कि यह ओम तो उसने कहीं देखा है, पर कहां ये बात उसे याद नहीं आ रहे थी, तो फ्रेंस मेरी ये कहानी तुम कब आओगे का भाग तीन यहीं पर खतम हुआ, भाग चार लेकर मैं अगले सेटेडे में हाजिर होंगी, आप देखिएगा कि वो आदमी होता कौन है, और निसा उसको देखकर रियक्ट कैसा करती है, उसे वो निसान याद नहीं आता कि कहां है, कहां उसने देखा है, कोई निसा का परचित होता है, क्या कोई और होता है, तो ये सारी कहानी आप भाग चार में सुनिएगा और तब तक के लिए मुझे आग्या दीजिए नमस्ते और प्लीज मेरी कहानी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा और मेरी कहानी को भी भाग एक और भाग दो की तरह धेर सारा प्यार दीजिएगा प्लीजिए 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 आख दीजिएगा और ये कहानी सुनिएगा आट खितना ओम आपनी दूर हुआगा प्लीजिए वाग झालत कर दो को भी दो के लिएगा वाग।